हलो गैज, आप सभी का आपके अपने चैनल सक्सेस पांट जयापुर में बहुत-बहुत स्वागत हैं आज हम जानने वाले हैं बारत के टोप असी मंदिर जो कहां है और वो मंदिर किस नाम से, किस वज़ा से, किस विसेशता के कारण प्रसिद है ये वीडियो सभी एक्जाम्स के लिए इंपोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आप कोई सी भी एक्जाम्स देते हो, उनमें एक क्यूशन जो है वो मंदिरों से समंदित पूँचा जाता है उसी चीज को मैं तबून मानते हुए, ये वीडियो बनाया गया है बिना किसी देरी के वीडियो स्टाट करते हैं और आप चैनल पर नए हो तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें प्रसंद संक्या पहला है कि सालासर बालाजी मंदिर कहां इस्तित है आप्शन A है राजस्तान, आप्शन B केरल, आप्शन C नागालेंड, आप्शन D जारखंड आप इन प्रसंद का उत्तर अपने कमेंट बॉक्स में भी दीजी या आप एक पैन और कोपी लिलीजी, उनमें आप प्रक्टिस भी कर सकते हैं प्रसंद संक्या फस्ट है कि सालासर बालाजी मंदिर कहां इस्तित है आप्शन A राजस्तान, आप्शन B केरल, आप्शन C नागालेंड, आप्शन D जारखंड राइट आंसर होगा आपका, आप्शन A सालासर बालाजी मंदिर राजस्तान में इस्तित है अगला प्रशन है प्रशन संक्यादो कामाख्या मंदिर कहां इस्तित है option A कानपूर उत्तरप्रदेश option B है आपका गुवा हाटी आसम option C है राची जारखंड या option D पठान कोर्ट पंजाब कामाख्या मंदिर राइट आंसर होगा option B गुवा हाटी आसम आगे बढ़ते हैं प्रशन संक्यादो तीम के तरप जिसे आप सबी जानते हों माता वेशनो देवी मंदिर कहां इस्तित है option A नेनी ताल उत्राखंड option B कटड़ा जम्बू कस्मिर option C जैपूर राजस्तान या option D जोदपूर राजस्तान राइट आंसर क्या होगा आपका option B कटड़ा जम्बू कस्मिर माता वेशनो देवी मंदिर कटड़ा जम्बू कस्मिर आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या चार नटराज मंदिर कहां इस्तित है option A है हरियाना option B है अर्नाचल प्रदीश option C है तमिलनाडू option D है हिमाचल प्रदीश नटराज मंदिर कई बार क्यूशन पूचा जा चुका है नटराज मंदिर कहां इस्तित है हरियाना अर्नाचल प्रदीश तमिलनाडू या हिमाचल प्रदीश आपका राइट आंसर होगा option C तमिलनाडू नटराज मंदिर तमिलनाडू में इस्तित है आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या पांच की तरफ चुहों के मंदिर कर्णी माता का मंदिर कहां इस्तित है जहां की विशेशता है कि वहां सपे चुहे पाई जाते हैं मंदिर में कर्णी माता का मंदिर option A कानपुर option B देव प्रियाग उत्राखंड correct answer आपका होगा option C विकानेर राजस्तान चुहों के मंदिर के नाम से भी पूचा जा सकता है आपको क्यूशन और कर्णी माता का मंदिर या ऐसे पूचा जा सकता है कि कर्णी माता का जो मंदिर है किस वज़े से famous है ये भी आपको पूचा जा सकता है आगे बढ़ते हैं प्रसंसिंख्या 6 की तरफ प्रसंसिंख्या 6 है नैना देवी मंदिर कहां इस्तित है Option A, तमिल नाडू, Option B, हिमाचल प्रदेश, Option C, राजस्तान या Option D, 36 गड़ नैना देवी मंदिर राइट आंसर आपका होगा, Option B, हिमाचल प्रदेश नेना देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश में इस्तित है उसे प्रकार आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या साथ की तराफ प्रसन सिंक्या साथ है जौला मुखी मंदिर कहां इस्तित है जौला मुखी मंदिर कहां इस्तित है आप्शन A उत्राखन, आप्शन B तमिलनाडू, आप्शन C करनाटक, आप्शन D है हिमाचल प्रदेश राइट अंसर होगा आपका, आप्शन D हिमाचल प्रदेश, जो आला मुखी मंदिर हिमाचल प्रदेश में इस्तित है आगे बढ़ते हैं परसन सिंक्या आठ सोमनाथ मंदिर कहां इस्तित है, आप्शन A पंजाब, आप्शन B विहार, आप्शन C गुजरात या आप्शन D महाराज्ट सोमनाथ मंदिर आपका राइट आंसर होगा, आप्शन C गुजरात आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या नो मामा भांजा मंदिर काहां इस्थित है मामा भांजा मंदिर Option A. देव प्रियाग उत्राखन Option B. बारसुर चत्तिसगड Option C. जौदपर राजस्तान या Option D. नेनी ताल उत्राखन ताफी प्रसिद मंदिर है मामा भांजा मंदिर Option A. Option B. Option C. या Option B साई आंसर है आप्शन B बार सुर्थ चत्तिस गड़ आगे बढ़ते हैं प्रसंद सिंक्या 10 की तरह तिरोपती बालाजी स्री वेंकेटेश्वर मंदिर कहां इस्तित है तिरोपती बालाजी स्री वेंकेटेश्वर मंदिर कहां इस्तित है Option A है नेनीताल उत्राखंड Option B इंदोर मध्यप्रदेश Option C चितुर आंदरप्रदेश Option D जयापूर राजस्थान आपका राइट आंसर होगा Option C चितुर आंदरप्रदेश यह जो क्यूशन है वेरी इंपोर्टेंट है और इसमें जो है 80 से ज्यादा मंदिरों को कवर किया गया है तो आपके लिए यह वीडियो महत्तपून होने वाला है आगे बढ़ते हैं सिद्धिविनायक मंदिर कहां इस्दित है Option A इंदोर मध्यप्रदेश Option B है जोधपूर राजस्तान Option C देवप्रियाग उत्राखंड Option D मुंबई महाराष्ट Right answer होगा आपका Option D मुंबई महाराष्ट में सिद्धिविनायक मंदिर गणिजी का मंदिर है सिद्धिविनायक मंदिर वो कहां है मुंबई महाराष्ट में आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या 12 की तरफ विरुपाक्ष मंदिर कहां इस्तित है विरुपाक्ष मंदिर आपने कई मंदिरों का नाम नहीं सुना होगा विरुपाक्ष मंदिर कहां इस्तित है और मुंख्यते आप वो ही पेपर में पूछ लिये जाते हैं Option A है कानपूर उत्रप्रदेश Option B है भुनेश्वर उडिसा Option C है हमपी करनाटक या Option D है गांदी नगर गुजरात Right answer है Option C हमपी करनाटक विरुपाक्ष जो मंदिर है वो हमपी करनाटक में है प्रसंद सिंक्या तेरा रगुनात मंदिर कहां हिस्तित है Option A जम्मु कश्मिर Option B पंडुचेरी Option C दिल्ली या Option D लद्दाक रगुनात मंदिर Right answer होगा Option A जम्मु कश्मिर आगे बढ़ते हैं प्रसंद सिंक्या 14 विर बद्र मंदिर कहां इस्तित है Option A आंद्रप्रदीश Option B गुजरात Option C दिल्ली या Option D करनाटक Right answer होगा Option A विर बद्र जो मंदिर है वो आंद्रप्रदेश में इस्तित है आगे बढ़ते हैं प्रसंद सिंक्या 15 की तरफ गड काली का मंदिर कहां इस्तित है Option A है नेनी ताल उत्राखंड Option B है राची जारखंड Option C तंजोर तमिलनाडू या Option D उजेन मद्यप्रदेश इसमें आपको एक चीज़ या रखनी है ये दर जो दिये हुए हैं आपके राज्यों के नाम दिये हुए हैं और ये जो है जिला या जगय का नाम दिया हुआ है तो आपको जिला जगय ने देकर राज्य भी पूंच सकता है तो दोनों का ध्यान रखना राइट आंसर क्या होगा? Option A, Option B, Option C या Option D आपका राइट आंसर होगा Option D, उज्जेन मध्यप्रदेश गड़ काली का मंदिर जो है उज्जेन मध्यप्रदेश में है आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या 16 की तरफ कंदारिया महादेव मंदिर कहां इस्तित है? Option A, राजस्तान Option B, मध्यप्रदेश Option C, हरियाना या Option D, उड़िसा कंदारिया महादेव मंदिर Option A, Option B, या Option C, या Option D राइट आंसर होगा आपका Option B, मध्यप्रदेश आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या 17 की तरफ रामपा मंदिर, रुद्रेश्वर मंदिर कहां इस्तित है? रामपा मंदिर या रुद्रेश्वर मंदिर आपकी पेपर में आ सकता है टप करने के लिए कहां इस्तित है? Option A, युद्तर प्रदेश Option B, तैलंगाना Option C, मेगाले Option D, मनिपोर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा Option B, तैलंगाना रामपा मंदिर या रुद्रेश्वर जो मंदिर है वो तैलंगाना में इस्तित है आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या 18 की तरफ Lotus Temple, बहाई मंदिर याद रखना जो बरकिट में हैं वो भी पेपर में आपसे पूचा जा सकता है कही बार ऐसा देखने को मिलता है कि आपको Lotus Temple का पता होता है लेकिन बहाई जो मंदिर है उसका नहीं पता होता ये याद नहीं होता तो आप confusion हो जाते हो Option A है राजिस्तान Option B है चंडीगट Option C है लक्षदीप या Option D है आपका नई दिल्ले राइट आंसर आपका होगा Option D Lotus जो Temple है बहाई मंदिर वो नई दिल्ले में इस्तित है आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या 19 यद्दाद्री मंदिर कहां इस्तित है यद्दाद्री जो मंदिर है वो कहां इस्तित है Option A उत्राखंड Option B गुजरात Option C तेलंगाना या Option D राजिस्तान रुद्दाद्री मंदिर राइट आंसर होगा Option C तेलंगाना आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या 20 की तरब सार्णाद मंदिर कहां इस्तित है Option A हर्याना Option B उत्तरप्रदीश Option C तमिलनाडू Option D महराष्ट राइट आंसर होगा आपका Option B उत्तरप्रदेश आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या 20 की तरब व्रदेश्वर मंदिर कहां इस्तित है Option A तमिलनाडू Option B मनिपूर Option C करनाटक Option D नई दिल्ली राइट आंसर होगा आपका Option A तमिलनाडू व्रदेश्वर मंदिर कई बार क्योशन पूचा जा चुका है व्रदेश्वर मंदिर से समंदिर व्रदेश्वर मंदिर जो है वो तमिलनाडू में इस्तित है आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या 22 विश्वनात जोतिरलिंग मंदिर कहां इस्तित हैं? आप्शन A कानपुर, आप्शन B राची, आप्शन C है कांगडा हिमाचल प्रदेश या आप्शन D है काशी उत्रप्रदेश राइट आंसर होगा आपका, आप्शन D, काशी उत्रप्रदेश आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या तेईस, योगिनी मंदिर कहां इस्तित है? योगिनी मंदिर, आप्शन A मुरेना मद्यप्रदेश में, आप्शन B जापुरास्तान में, आप्शन C है हमपी करनाटक में, या आप्शन D नैनीताल उत्राखंड में योगिनी मंदिर, आप्शन A, आप्शन B, आप्शन C या आप्शन D, राइट आंसर है आपका आप्शन A मुरेना मद्यप्रदेश अगला प्रश्शन है कि शोर मंदिर या तट मंदिर जिसे हम कह सकते हैं वो कहां इस्तित है शोर मंदिर या तट मंदिर जो है वो कहां इस्तित है Option A है आपके सामने महावलीपुरम तमिलनाडू Option B है ज्यापुर राजस्तान Option C है हमपी करना टक Option D है गुरुग्राम फरियाना Right answer होगा आपका कौन सा Option A महावलीपुरम तमिलनाडू अगला किशन है किशन नमबर 25 है आपका पास गमतेश्वर मंदिर कहां इस्तित है Option A राजस्तान Option B मेगाले Option C नागालेंग Option D करना टक गमतेश्वर मंदिर Right answer है आपका Option D करना टक इस वीडियो के माद्यम से आपकी नोलेज बहुती ज्यादा बटेगी आपके बारे में यदि किसी भी मंदिर का जिक्र होता है तो आप तुरंट उसके बारे में बता सकते होंगे आगे बढ़ते हैं अगला क्यूशन है प्रसन संक्या 26 भीम संकर जोतिर लिंग मंदिर कहां इस्तित है और एक बार आप जो ये जोतिर लिंग मंदिर जो है सादे इनको आप देख ले ना ये दस जो मंदिर हैं उनके बारे में मैंने प्लैलिस्ट में वीडियो डाल रखी है आप जाकर देख सकते हों चैनल पर उप्शन A है आपका बैंगलोरू करना टक उप्शन B है खजुराहू मध्यप्रदेश उप्शन C है पूने माराष्ट या उप्शन D है गांधी नगर गुजरात कौनसा उप्शन होगा बेम संकर जोतिलिंग मंदिर कहां है उप्शन A उप्शन B उप्शन C या उप्शन D राइट आंसर होगा आपका उप्शन C पूने आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या 27 की तरफ दक्षिना मूर्थी मंदिर E.M. मई मंदिर कहां इस्तित है उप्शन A अमरेश्चर पंजाब उप्शन B है गुरुग्राम हरियाना उप्शन C है वडोद्रा गुजरात या उप्शन D है देव प्रियाग उत्राखंड दक्षिना मूर्थी मंदिर E.M. मई मंदिर राइट आंसर होगा आपका उप्शन C वडोद्रा गुजरात में इस्तित है दक्षिना मूर्थी मंदिर या E.M. E. मंदिर आगे परते हैं प्रसंद सिंख्या 28 की तरफ महा बोद्र मंदिर कहां इस्तित है महा बोद जो मंदिर है वो इस्तित है आगे बरते हैं प्रसंद सेंग्या 39 की तरफ मलिक कारजुन जोत्रलिंग मंदिर का हांस्तित है Option A उत्राखंड Option B आंदरप्रदेश Option C राजस्तान Option D मध्यप्रदेश मलिक कारजुन जोत्रलिंग मंदिर Option A उत्राखंड Option B आंदरप्रदेश Option C, राजिस्तान Option D, मध्यप्रदेश Right answer होगा Option B, अंध्यप्रदेश आगे बढ़ते हैं प्रिसन सिंग्या 30 की तरफ सुक्रेश्वर, मंदिर कहां इस्दित है Option A, गुवाहाटी, असम Option B, गांधी नगर, गुजरात Option C, भुनेश्वर, अउडिसा Option D, अमरश्वर, पंजाब आपका Right answer होगा Option A, सुकेश्वर जो मंदिर हैं वो इस्दित हैं, गुवाहाटी, असम अगला प्रेशन है, प्रसन सिंग्या 31 केलास मंदिर कहां इस्दित है Option A, अमरश्वर, पंजाब Option B, अलोरा महराष्ट Option C, भुनेश्वर, अउडिसा Option B, कांगडा, हिमाचल प्रदेश आपका Right answer होगा Option B, अलोरा महराष्ट अलोरा की गुपाओं में, अलोरा में केलास मंदिर इस्दित है आगे पढ़ते हैं, प्रसन संक्या 32 की तरप रामनाज स्वामी मंदिर कहां इस्दित है Option A है, बैंगलोरू, करनाटक Option B है, राची, जारखन Option C है, खजुराओ, मध्यप्रदेश Option D है, रामिश्वरम, तमिलनाडू आपका Right answer होगा Option D, रामिश्वरम, तमिलनाडू रामनाज स्वामी मंदिर है, रामिश्वरम, तमिलनाडू में इस्दित है आगे बढ़ते हैं प्रसन संक्या 34 की तरप प्रसन संक्या 33 वो ही है इबेम संकर जो तेलिंग, जो मंदिर है, वो कहां इस्दित है तो Right answer होगा, पोने माराष्ट आगे बढ़ते हैं, प्रसन संक्या 34 की तरप हेम कुंट साहिब, याद रखना हेम कुंट साहिब कहां इस्दित है Option A, अमराष्चर, पंजाब Option B, चमोली, उत्राखंड Option C, जयापूर, राजिस्तान या Option D, हमपी करनाटक Right answer होगा आपका Option B, चमोली, उत्राखंड आगे बढ़ते हैं, प्रसन संक्या 35 की तरप दक्षन इश्वर, काली मंदिर कहां इस्दित है Right answer होगा आपका Option D, कौलकता, पच्छिम बंगाल दक्षन इश्वर, जो काली मंदिर है वो इस्दित है, कौलकता, पच्छिम बंगाल में अगला प्रसन है, प्रसन संक्या 36 की तरफ श्री विजय विठ्थल मंदिर कहां इस्दित है Option A है आपके सामने कानपूर, उत्रप्रदीश Option B है, राची, जारखंड Option C, जौत्पौर, राजस्थान Option D, हम्पी, करनाठक Right answer है आपका Option D, हम्पी, करनाठक अगला प्रसन है प्रेम मंदिर कहां इस्दित है Option A है, वंद्रावन, उत्रप्रदेश Option B है, हम्पी, करनाठक Option C है, जौत्पौर, राजस्थान Option D है, वैंगलूरू, करनाठक Right answer होगा आपका Option A, वंद्रावन, उत्रप्रदेश आगे परते हैं प्रसन संक्या, थटी, एथ की तरफ काफी प्रुसिद मंदिर है केदारनाठ मंदिर, आप सबी जानते हो वो कहा है, इस्दित है, कमेंट बॉक्स में आप बताएं और किस वज़ा से वो फेमस है Option A है आपका जारखंड, Option B है महराश्ट Option C है उत्राखंड, Option D है अंद्रप्रदेश Right answer होगा आपका Option C, उत्राखंड में आगे परते हैं, प्रसन संक्या, थटी, नाइन सबरी माला मंदिर कहां इस्दित है Option A, असम, Option B, केरल, Option C, गोवा, Option D, त्रप्रा Right answer होगा आपका, Option B, केरल अगला प्रेशन है, प्रसन संक्या, 40 आदे प्रेशन हो चुके हैं, असी जो प्रेशन है असी जो मंदिर है, इस वीडियो में लिए गए है, इस PDF में मैंने बनाई है ये PDF, और आदे जो प्रेशन है वो अपने क्लियर हो चुके है, आदे मंदिर, 40 मंदिरों के बारे में हमने जान लिया है कि वो कहां इस्दित है, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो अपनी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को इतनी मैनेज के लिए एक लाइक कर दें और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक कमेंट जरूर छोड़ दें आगे बढ़ते हैं देखो रत मंदिर कहां इस्थित है, और ये चारो धाम आपको याद होने चीए आगे बढ़ते हैं, उप्शन A है उत्राखंट, उप्शन B है असम, उप्शन C है त्रिफोरा उप्शन B है आंधर परदेज तो right answer होगा बेसिकगा आपका उप्शन A उत्राखंट, बदरिना ज़ो धाम है। वह कहा है उत्राकंडब मारे आगे बढते हैं प्रसंद सिंग्या 42 की तरफ 22 ओल प्रसंद हैं राजा रानी मंदिर कहां इस्थित है यह जो मंदिर हैं कई बार पूके जाते हैं राजया रानी कि जीया जो मंदिर है वो कहां इस्थित है option A आपके सामने भुनेश्वर ओडिसा option B है जैपुर राजस्तान option C है हमपी करना टक option D है इंदोर मध्यपरदेश right answer आपका क्या होगा option A option B option C या option D option A correct answer होगा भुनेश्वर ओडिसा राजारानी जो मंदिर है वो बौनेश्वर ओडिसा में इस्थित है प्रसंद संक्या 43 वा है दिलवाडा मंदिर कहां इस्थित है option A राजस्तान option B हरियाना option C केरल option D सिक्किम right answer होगा option A राजस्तान में है दिलवाडा मंदिर आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या 44 की तरफ रामिश्वरम मंदिर कहां इस्थित है option A कनाटक option B है मध्यपरदेश option C है आपका जारकंड option D है तमिलनाडू रामिश्वरम मंदिर प्रसिद मंदिर जैसरे राम बताईए आप सभी को पता होना चाहिए रामिश्वरम मंदिर जो है वो कहां है आपका right answer होगा option D तमिलनाडू आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या 45 की तरह प्रसन सिंक्या जो 45 है वो है कि केलास नात मंदिर कहां इस्थित है option A है काचि पुरम तमिलनाडू option D है बोनेश्वर ओरिसा option C है खजुराओ मध्यपरदेश option D है इंदोर मध्यपरदेश राइट आंसर होगा आपका ओप्शन A काचीपुरम तमिलनाडू जो केलासनाच जी का जो मंदिर है वो है काचीपुरम तमिलनाडू में आगे बढ़ते हैं प्रसंद सिंक्या 46 व्रदेश्वर मंदिर कहा इस्तित है अब भी यह जो RPSC में यह क्यूशन पुछा गया था व्रदेश्वर जो मंदिर है वो का इस्तित है आप्शन A है आपका बैंगलोरू करनाटक आप्शन B है जौदपोर राजस्तान आप्शन C है अमपी करनाटक या आप्शन D है तंजोर तमिलनाडू राइट आप्शन होगा आपका आप्शन D तंजोर तमिलनाडू जन भाईयों ने भी D आप्शन बताया कर्एक्ट आप्शन होगा उनका व्रदेश्वर मंदिर तंजोर तमिलनाडू में इस्तित है द्रमा जी मंदिर का है इस्तित है ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी जो मंदिर है वो कहां इस्तित है और एक जो ब्रह्मा जी का जो मंदिर है ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी का जो मंदिर है वो राजस्तान पुषकर में है याद रखना और उसके ग्यारा किलोमेटर जो दूर है ब्रह्मा जी की पत्नी का जो मंदिर है ये रायट आंसर क्या होगा इसका? इसका रायट आंसर होगा टन्जोर, तमिलाडू इसमें शैद मिस्टेक हो गई है लेकिन इसका जो मानते हैं ब्रभ्माजी मंदिर ही है ये होगा राय आंसर आपका आप्शन A, पुषकर राजस्थान में ये जो हैं, ये गलतांसर हो गया है पुषकर रास्तानमेई है ब्रह्मा जी स्थनये पुषकर रास्तानमेई है प्रसंग सिंग्य 48 है दिलवारा जयन मंदिर कहा इस्तित है और मेरे से कोई बी गल्ती होती है तो आप पलिस कमेंट बोक्स में बता दिया करें दिलवारा जैन मंदिर काहिंस्तित है दिलवारा जैन मंदिर जो है वो काहिंस्तित है दिलवारा जो जैन मंदिर आप्शन A बैंगलोरू करनाटक आप्शन B है बोनेश्वर उडिशा आप्शन C है तंजोर तमिलनाडू option D है माउंट ताबू, राजस्थान right answer होगा option D, माउंट ताबू, राजस्थान correct answer होगा दिलवारा मंदिर, जेन मंदिर आगे बढ़ते हैं प्रसंद संक्या 49 की तरफ रंचास वजो प्रिश्चन है वो है खजुराओ मंदिर कहां इस्तित है बड़े प्रश्चद मंदिर है खजुराओ के मंदिर, वो कहां इस्तित है गोवा, option D है मिजोरम option C है मध्यप्रदेश या option D, जारगन right answer आपका एक ही नजर में होना चीए एक ही बार होना चीए option C, मध्यप्रदेश आगे बढ़ते हैं प्रसन सिंक्या 50, 50 जो क्यूशन है हमारे 50 मंदिर है वो complete हो चुके है 50 वा जो क्यूशन है, वो है स्रीपुरम golden temple स्रीपुरम स्वार्ण मंदिर कहां इस्तित है बड़ा ये प्रसिद मंदिर है स्रीपुरम golden temple या स्रीपुरम हम माल सिकते हैं स्वर्ण मंदिन कहां इस्थित है option A है आपके सामने तमिलनाडू option B है उत्राखंड option C है मनिपूर option D है और इसा right answer होगा आपका option A तमिलनाडू आज के 50 questions हो चुके हैं और जो बाकी बचे हैं 30 questions उन 30 questions को भी हम complete कर लेंगे क्या वनवकीशन आपका लिंग राज मंदिर कहां इस्थित है आप comment box में बताइंगे कि लिंग राज जो मंदिर है वो कहां इस्थित है यह आपके लिए यह है जो प्रसंद बनाय गया आपके लिए ही आपकी देखो आपको कित्ताक knowledge है मंदिरों के बारे में कित्ताक आपने पड़ा है और जो बाकी के जो प्रशन है उन्हें हम अगले वीडियो में इसके अगले पार्ट में जरूर जो है लेके आएंगे तब तक के लिए थैंक्स पूर वीडियो आपका जो आशिरवाद है हम पर ऐसे ही बनाए रखेगा